दक्षिन कश्मीर में सित पवित्र अमरनाद गुफा के पास शुक्रवार शाम बादल फटने के बाद आई बाड में कई लोगों के बहने की खबर है हादसे में अब तक 16 लोगों के मौत की पुष्टी हुई है 45 से ज़ादा लोग घायल बताय जा रहे है जबकि 40 से ज़ादा लोग अब भी लापता है लापता लोगों की तलाश में ITBP और NDRF की टी में रेस्क्यू ओपरेशन कर रही है BSF की तरब से बताया गया है कि हेलिकॉप्टर से 9 शवो को नीलगड से श्रीनगर ले जाया गया है वही रेस्क्यू ओपरेशन में भारतिय वायुसेना को भी तैनात कर दिया गया है भारतिय वायुसेना के मुताबिक अमरनात गुफास्थल में बचाव कारियों के लिए श्रीनगर से दो-दो ELH-3 और MI-17 V5 हेलिकॉप्टर तैनात किये गए है वही दो विमानों को आगे की जरुरतों के लिए चंदिगड में स्टेंड़ बाइ पर रखा गया है अमरनात गुफा शेत्र में शुक्रवार शाम बादल फटने के लिए वही दोगों की रावटी बहा रही थी टेंट बहा रहे थे लोग भी बहा रहे थे दो चार से आठ का एजवल्टी तो दस मिट के बादी पता चल गई थी हम लोगों को अमरनात गुफा शेत्र में शुक्रवार शाम बादल फटने की घटना हुए थी जिसके बाद यहाँ पर पानी का तेज बहाव दिखा गया जिसमें शद्धालू के टेंट तक बह गए अचानक आई इस बाड के कारण पवित्र गुफा के पास फसे अधिकान शियात्रियों को अब पंच तरणी शिफ्ट कर दिया गया है भारत तेबत सीमा पुलिस के अधिकारियों के मताबिक शुक्रुवार करीब शाम साड़े पाच बजे निचली गुफा में बादल फटा जिसके तुरंत बाद ही बचाव दल मौके पर पहुचा अमनात गुफा के पास जैसी हमें सुचना मिली है लगबग साड़े पाच बजे के आसपास काफी तेज बारिश हो रही थी काफी देर से और वहाँ पर पहाड के बगल में जो गुफा है उसी के ऊपर से अचानक से तेज पानी आने लगा और नाले का बहुँ धीरे धीरे ठूकिए तरह काफी नेरो है तो वहां नीचे की तरफ कुछ टेंट भी लगे हुए थे जिसमें कुछ हमारे बलों के भी टेंट थे और उसमें कुछ अधालू भी थे तो उनको वार्म किया गया उनको अलर्ट किया गया विधिन 10-15 मिनट काफी लोगों को वहाँ से निकाल सके हैं काफी सारे टेंट बह गए हैं एक्जेक्ट नंबर मेरे पास अभी नहीं है लेकिन तुरंथ ही हमारी जो फोर्सेस थी उन्होंने अपना रेस्क्य ऑपरेशन शुरू कर दिया था आई टी बीपी की दो कंपनिया और साथ ही साथ बाकी सारी जो हमारी फोर्सेस हैं उसम हम यह देख पा रहे हैं कुछ लोगों को नदी से निकाला गया है बहते हुए डाउंस्ट्री में भी चेक कर रहे हैं और कोशिश यह है कि ज्यादा से ज्यादा लोगों को बचे आ जा सकते हैं अजयी तेलंगाना के बीजेपी विधायक टी राजा सिंग के इस हाथसे में बाल-बाल बचने की खबर है खबरों के मताबिक परिवार समेथ अमरनाथ यात्रा पर गए टी राजा सिंग शुकरवार की शाम अचानक बादल फटने की घटना में बाल-बाल बचे राजा सिंग और उनके परिवार के सदस से एक हेलिकॉप्टर से अमरनाथ पहुचे थे उन्होंने शुक्रवार को मौसम की स्थिती बिगड़ने से पहले पहाडियों से उतरने के लिए टट्टू का इस्तमाल करने का फैसला किया था राजा सिंग ने बताया कि हमने वहाँ महसूस किया कि मौसम अचानक बिगड़ गया है ऐसे में हेलिकॉप्टर सेवा भी रद्ध कर दी गई थी इसलिए हमने टट्टू का उप्योग करके पहाडियों पर से उतरने का फैसला किया राजा सिंग ने बताया कि उन्होंने पहाडियों से करीब एक किलोमीटर नीचे बादल फटे देखा जिसके बाद कई तंबू बाढ़ में बह गए चुमकी विधायक विशेश सुरक्षा में है इसलिए सेना ने विधायक और उनके परिवार को श्रीनगर पहुचाने में मदद की राजा सिंग के मुताबिक तेलंगाना समेत अन्य राज्यों के कई लोग अब भी इस रास्ते पर फसे हुए है इस वीडियो में फिलाल के लिए बस इतना ही देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहे है लोग मत हिंदी के साथ